मुश्किल वक्त है और मुश्किल वक्त में इस तरह की सिचुएशन क्रिएट होती है।
आपकी रात कैसी गुजरी?
नहीं, मेरी रात बड़ी कंफर्टेबल।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं मैं इस वक्त बहुत खुश हूँ, मुझे रात ना याद कराएं।
कौन लोग थे, कितने लोग थे, कैसे आए और क्या हुआ?
पांच गाड़ियां थीं, वो आ, बड़ी एस यू वीज़ थी। पुलिस वर्दी कुछ ने पहनी थी और कुछ आ, सादा आ, कपड़ों में थे।
रोकने की कोशिश नहीं की गई, कहाँ लेके जा रहे हैं, कोई वारंट दिखाएं?
नहीं, वो इतनी स्पीड में और एक वो इतना वो उसके अंदर चल रहे थे कॉन्वॉय की तरह, और मेरी वालदा की एक ही गाड़ी थी, वो मतलब उनके सामने वो कैसे रोक सकती।
आफ्ताब साहब का जो अपना पर्सनल स्टाफ है उनको भी मारा गया है या तशद्दुद किया गया है?
जी, उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उनसे इंटरोगेशन हुई है और और भी कई किस्म के उनसे सवालात पूछे गए।
अस्सलाम वालेकुम आफ्ताब साहब।
जी
सर, बेल मिल गई? कैसा रहा टाइम?
यार, मैं अंदर भी एक टॉक कराया हूँ और चले बहरहाल ये है कि मुश्किल वक्त है और मुश्किल वक्त में इस तरह की सिचुएशन क्रिएट होती है।
आपकी रात कैसी गुजरी?
नहीं, मेरी रात बड़ी कंफर्टेबल, बड़ी कंफर्टेबल। जिस तरह नहीं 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 लो नॉट ये इस तरह की चीजें।
हमारे साथ aftab iqbal साहब की मिसेज मौजूद हैं। मैडम, आ, बहुत मुश्किल वक्त था, रात कैसी रही?
अल्हम्दुलिल्लाह मैं मैं इस वक्त बहुत खुश हूँ, मुझे रात ना याद कराएं। Thank you.
इस खुशी की इंतहा है।
हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह कि ये मामला जल्दी निपट गया। हम बहुत, मैं रात का नहीं बात करना चाहती। It was
अच्छा, केस क्या पेश किया गया अदालत के अंदर जो आफ्ताब साहब के खिलाफ?
सुबह सुबह रात को, कल शाम को ये आ, किया इन्होंने तैयारी और सुबह नौ बजे पेश कर दिया गया और ग्यारह बजे का हमें टाइम मिला और उसके बाद मेरा ख्याल है इन्होंने लेके आना था तो आपको तो कुछ डिले करते गए।
आशा साहिबा से जानते हैं कि कौन लोग थे, कितने लोग थे, कैसे आए और क्या हुआ?
देखिए जी, मुझे बताया गया, क्योंकि मैं उस वक्त घर नहीं थी, मुझे ये इन्फॉर्म किया गया कि कुछ गाड़ियाँ आई हैं और उसमें से कुछ लोग निकले हैं जिन्होंने पुलिस वर्दी कुछ ने पहनी थी और कुछ आ, सादा आ, कपड़ों में थे, और बस वो आए हैं और उन्होंने कुछ मुलाजमीन के साथ थोड़ी ज़रा उन्हें मैन हैंडल किया है और करके तो वो घर की प्रेमिसेस में एंटर हो चुके हैं और वहाँ से उन्होंने हर कमरे में सर्च ऑपरेशन शुरू कर दिया। और मेरे वालिद साहब उस वक्त सो रहे थे और उनको उन्होंने उठाया है और पकड़ के उन्होंने, मेरे वालिद साहब ने उन्हें कहा कि मुझे मैन हैंडल मत कीजिएगा, मैं जा रहा हूँ, खुद ही जा रहा हूँ, और बस मुझे ये वॉशरूम का एक टाइम दे दीजिए कि मैं ज़रा रेडी हो जाऊँ। और उसके बाद ये पूरा वक्त मेरा ख्याल है उन्होंने पूरा प्रोसेस पाँच से दस मिनट के अंदर अंदर किया है और उसके बाद वो चले।
जी, कितने बजे का टाइम था? क्योंकि अमूमन हम लोग तो जानते हैं कि आफ्ताब साहब की जो रिकॉर्डिंग है प्रोग्राम की वो अठारह अठारह बीस बीस घंटे भी होती हैं।
ये ढाई से तीन बजे के दरमियान का वाक़या है जी, दिन दिन कल का दिन था और ढाई तीन बजे दोपहर के ये वाक़या पेश आया।
रोकने की कोशिश नहीं की गई, कहाँ लेके जा रहे हैं, कोई वारंट दिखाएं?
नहीं, वो इतनी स्पीड में और एक वो इतना वो उसके अंदर चल रहे थे कॉन्वॉय की तरह, और मेरी वालदा की एक ही गाड़ी थी, वो मतलब उनके सामने वो कैसे रोक सकती।
कितनी गाड़ियाँ थी, कितने लोग थे, कुछ बताया उन्होंने?
पांच गाड़ियाँ थी, पांच गाड़ियाँ थी, वो आ, बड़ी एस यू वीज़ थी।
आफ्ताब साहब का जो अपना पर्सनल स्टाफ है उनको भी मारा गया है या तशद्दुद किया गया है?
जी, उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उनसे इंटरोगेशन हुई है, आ, पूछा गया है कि वो कहाँ हैं और और भी कई किस्म के उनसे सवालात पूछे गए हैं।
ये बताएं कि आफ्ताब साहब वैसे ख़ुद बहुत बाखबर सहाफ़ी हैं और बहुत से स्कैंडल्स तो उन्होंने ख़ुद ब्रेक भी किए हुए हैं और सहाफ़ी को पता चल जाता है कि जब उसके इर्द गिर्द कोई घेरा तंग करने की कोशिश की जा रही हो, तो कोई चीज़ मेंशन की थी उन्होंने आपसे, और अगर की थी तो कब किया बताया आपको?
जी, ये कुछ हफ्ते पहले भी वो मुझे कह रहे थे कि अगर कुछ खुदा न खास्ता ऐसा होता है तो आप कंटिन्यू कीजिएगा अपना काम, और मेरी पूरी टीम जो है, क्योंकि मैं उनकी टीम का हिस्सा भी हूँ, उनका डिजिटल जो सारा है वो मैं ही संभालती हूँ, तो उन्होंने कहा कि सारी टीम को मैं ये ये मेरी तरफ से आपको एक एडवाइस है कि मैं चला जाऊँ तो आपने इसको इसी तरह चलाते रहना है और लेगेसी ख़त्म नहीं करनी, जो जिस पैटर्न पे हम चल रहे हैं उसको चलाते रहें और किसी भी किसी गाइडलाइंस जो हमारी हैं, जो हमारा एक पॉलिसी है उसको फॉलो करें।
उसके बाद कहीं से प्रेशर भी आया, कुछ फ़ोन कॉल्स भी किसी ने किए? क्योंकि ये हमें अंदाज़ा है कि आप उनके बहुत करीब हैं, तो उन्होंने मेंशन तो किया होगा आपसे कुछ।
नहीं, कुछ ऐसा नहीं था, हमें नहीं पता था, लेकिन हमें आ, ये आइडिया था कि क्योंकि जो हमारी आ, इस वक्त की मौजूदा गवर्नमेंट है वो चूँकि हर उस शख्स को जो आ, उन पे तनकीद कर रहा है उसको निशाना बना रही है, तो हमें कहीं ना कहीं एक हंच था कि ये पॉसिबिलिटी है।
अच्छा, ये बताएं कि आफ्ताब साहब की तो मौजूदा अपोजिशन पीटीआई और साबका अपोजिशन और मौजूदा हुकूमत पीडीएम, इन लोगों से अपनी पर्सनल बहुत सी दोस्ती हैं, तो इस मुश्किल वक्त में किन लोगों ने राब्ता किया और क्या कहा? क्या पीडीएम ने ये कहा कि नहीं ये गिरफ्तारी हमने नहीं करवाई या हमें इसका अंदाज़ा नहीं है?
एज सच पीडीएम से तो कोई नहीं था, कुछ आ, चंद के साथ जिस जिनके साथ पर्सनल दोस्तियाँ थी मेरी, आ, उन्होंने मुझसे किया और आ, उन्होंने ये आ, इसको कंडेम किया कि इस तरह से नहीं होना चाहिए। बाकी जो पीटीआई की सीनियर क़यादत है उनमें से काफ़ियों ने मुझसे राब्ता किया।
हमारे साथ aftab iqbal के भाई जुनैद इकबाल साहब मौजूद हैं। आप काइंडली ये बताइएगा कि ये भी तासुर था कि आफ्ताब साहब ने जो कैंट में वीडियो बनाई उसके बायस गिरफ्तारी हुई है। आईजी साहब भी आए हुए थे अदालत में, केस क्या प्रेजेंट किया गवर्नमेंट ने, क्यों गिरफ्तार किया?
केस क्या था? अब चूंकि वो हमने पढ़ा है, इनकी जो सारा वो ऑर्डर था उसके अंदर था कि एक आलिया हमज़ा है और एक aftab iqbal, इनकी एफिलिएशन है पीटीआई के साथ। अब एफिलिएशन मीन्स कि ये रुकन है, उनके रुकनियत होगी, सारा कुछ होगा, प्रूफ होगा हर चीज़, तो केस ये बना। अब केस पहले स्टेज पर ही मैं समझता हूँ कि एज सच वो कोई इस तरह की चीज़ नहीं है, वो फौरी तौर पे नल एंड वॉइड हो जाएगा। और हुआ है आज माशाल्लाह जिस तरीके से जुडिशरी ने, अदलिया ने इसको टेकअप किया है, वो that is beyond all borders. जिस
को ख़त्म कर दिया गया है या बेल दी गई है?
बेल फिलहाल दी है, एक तरह का ख़त्म ही किया है। उन्होंने कहा जी एक इस्तदा ये की थी कि जी हम एक चीज़ प्रोड्यूस नहीं कर पाए हैं, वो हम अभी आपको दे देते हैं और हमें दस पंद्रह मिनट बीस मिनट की इजाज़त दी जाए। उन्होंने कहा वो आप दें, बाईस की डेट पड़ी है, बाईस को आपने वो देना है। तो अगर ये बिल्कुल ही फैसला गलत हो जाता है इनकी डिटेंशन का, तो फिर it may go other way round. चाहिए।
सबसे आपकी बात भी अदालत में रात कैसी गुजरी, खाने के लिए अच्छा खाना दिया गया?
हाँ जी, मेरी बिल्कुल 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 बात हुई है और बस वो नींद का ही उनका मसला था। और नींद का अगर वो इनको कहते भी ना जनाब ये तकिया है और ये ले लें, ये बल्कि पिल्स भी हैं, उनको फिर भी नींद नहीं आनी थी। वो हसास आदमी है, ये जो सोच विचार वाले लोग होते हैं, ये और तरह तख्लीकार लोग होते हैं, इनको ये इतने सेंसिटिव होते हैं कि मेरा मतलब कोई ਨਾਲਦਿਆਂ ਨੂੰ भी कुछ हो जाए ना तो इन्हों नींद नहीं आनी।
तो मौक़िफ़ में भी कोई तब्दीली आएगी? व्लॉग्स अब कम आया करेंगे, कुछ तब्दीली आएगी?
ये सवाल आपने कर तो दिया, लेकिन मेरा ख्याल है aftab iqbal को आप जानते नहीं हैं। How can you stop him? आप कैसे उसको स्टॉप करेंगे हक बात कहने पे? वो गलत नहीं करता। मैं बिल्कुल ये बात to the best of my conscience ये बात कर रहा हूँ कि मुझे पता है, नॉट ओनली द रीज़न कि मेरे भाई हैं ये सारा, मुझे पता है आप लोग सारे फॉलो करते हैं, कौन सी हेट स्पीच है, कौन सी चीज़ कह दी है। और
चीज़ और लास्ट बताइएगा कि आज आफ्ताब साहब की पूरी टीम जो ऑन स्क्रीन भी होती है, जो बैक स्टेज भी होती है, सब यहाँ मौजूद थे, लेकिन वो बात नहीं कर रहे थे। क्या इंस्ट्रक्शंस आपकी तरफ से थी, मैनेजमेंट की तरफ से, या वो डरे हुए हैं कि उनके साथ भी ये हो सकता है?
हरगिज़ नहीं, हरगिज़ नहीं। ये aftab iqbal का एहतराम है, ये बच्चे बड़ा प्यार करते हैं उनसे, तो वो एक एहतराम में अब जाके वो करेंगे आहिस्ता आहिस्ता, वो जैसे इनकी आदत है दोस्तों की, थोड़ा सा बात करेंगे मूड देख के, फिर कुछ जुगत भी लगा देंगे, पायन होर सुनाओ, ये ये भी कह देंगे होर चुप हो। वो उनका एक स्टाइल है, वो अपने स्टाइल में ज़रूर आएंगे, लेकिन वो भी देख के अपनी बारी पे वो बोलेंगे। उनकी बड़ी तरबियत होगी, यानी कि बारी ਦੇ ਵਿੱਚ नहीं बोलना, अपनी बारी पे बोलना है, उनकी बारी शाम तक आ जाएगी।